नमस्कार आप देख रहे हैं चौपाल समाचार चौपाल समाचार की हर ख़बर समाज पर करती है असर और आज में इस ख़बर को लेकर आया हूँ ये खर भी समाज से जुड़ी है और समंधित है जमीन समंधित विवादों के निप्टारे की ऐसी परक्रिया से जिसे की आपको जान लेनी आवश्यक है आपको मैं बता दू कि बिहार सरकार भूमी एवं रालस विवाद के द्वारा अब जमीन समंधित विवादों के त्वरित निश्पादन की परक्रिया चल रही इस परक्रिया के माध्यम से आप अगर कोई जमीन वाद से जूज रहे हैं तो निदान निकाल सकते हैं अगर आपके कोई अपने भी समस्याओं से जूज रहे हैं तो उन्हें भी आज आप इस वीडियो के माध्यम से सूचित कर सकते हैं कि आपकी समस्या का भी निदान निकल सकता है हम आपको सीधे सीधे लिए चलते हैं अनमंडल कार्याले मुझभफर पूर्पस्चिम जहां पर अनमंडल अधिकारी व्रजेश कुमार ने इन सारी प्रकडियाओं को बरही सरलता से आपके लिए पताया है आप इसे पूरा सुन कर देजिए समझ लेजिए इस वीडियो को सेर भी जरूर कर देजिए राजश्वंग भूमी सुधार विभाग है उसके द्वारा दो तितिया निर्धारित की गई है अनमंडल पदाधिकारी और पूलिस पदाधिकारी या जो पूलिस उपाधिक्षक होते हैं उनके अस्तर पर महिने के दूसरे और चौथे बुधवार को भूमी विवाद से संबंदित मामलों के लिए शमिक्षा वैठका यूज़ की जाती है इसमें है क्या कि जो सनिवार को जो थाना दिवस होता है जिसमें संबंदित थाना पदाधिकारी और अंचल अधिकारी के द्वारा भू इसी करम में आज मैं आपको अपने अनवंदल पस्मी का डाटा में बताना चाह रहा हूं कुल 148 मामले अभी तक प्रतिवेदित हुए हैं जिसमें से 79 का निश्वादन किया जा चुका है और 39 मामले प्रक्रियाधीन है 36 मामले जो हैं वो जिनका प्रारमिक निश्वादन किया गया और दो मामले हम लोगों ने अस्विकرج कर दिया है और दो मामले मापी के लिए डेट निलκε किया गया तिये प्रक्रिया है कि कोई भी भी ब्यक्ति आवेदन लेकर के थाने में जाता है और वहाँ पर जो राजस्व विभाग के जो अंचल अदिकारी या राजस्व पदादिकारी होते हैं उसकी समिक्छा करते हैं और उसको जो पोर्टल है ग्रिह विभाग के द्वारा जो पोर्टल जारी किया गए उस पोर्टल पर उसको स्कैन करके उसको अपलोड कर दिया जा उसमें तीन चरण है जो समाने परकृति के होती हैं या On A Export उसका समाधान हो जाता है उसको तकालित वहाँँ पर समाधान कर दिया जाता है जो समवेदन सील परकृति हो उती है जो जिला दिकारी और पुलिस अधिशकृ के अस्तपब जाती है जो सेल के जो कर्मी है अनवरत इस पर निगाह रखते हैं और जो भी तूटियां होती है उसका निवारण करते हैं यह सरकार की माती परियोजना है और अच्छा प्रोग्रेस देखने को मिल रहे हैं आप स्वेंग देखिए कि 149 मामले में से 79 का समाधान हो चुका है तो सरका चाहते हैं कि सब का इसमें स्वेयोग मिले ताकि भूमी विवाद के समस्याओं को निश्पादित कर सकें तो आपको जानकारी मिल गई होगी किस तरह से जमीन समधित समस्याओं का निप्टारा किया जाता है आप इसका लाब उठाईए और आप यदि इस समस्या से नहीं भ लोगों तक पहुँचाईए और भी अगर कोई आपको जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट करिए हम सब मिलकर जिस बेहतर समाज की प्रड़क अपना किया है ना आपका सोयोग बहुत ही प्रार्थनी है और साथ ही सूचनाओं का जो अदान परदान है याद रखिएगा इससे सम सब्सक्राइब कर लिजिए फेस्बुक पेज को भी लाइक कर लिजिए इस्टाग्राम को भी फॉलो कर लिजिए और हम सब मिलकर इस बेहतर समाज को बनाने चले है ना आप अपना सयोग हमें कमेंट कर जरूर दीजिएगा आज करिए बस इतना ही महीव अप्शे कारण निवाद